नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में। अगर आप एक CSC VLE हैं तो अब आप लोग बिना आधार यूज से लिए हुए भी CSC के माध्यम से आधार का काम कर सकते हैं। जैसे कि अगर किसी व्यक्ति के आधार कार्ड में Limit Cross लग चुका है, चाहे वो नाम हो, डीओबी हो या फिर जेंडर हो, तो उसको कैसे आप सही करवाएंगे, या फिर जिन लोगों का आधार कार्ड सस्पेंड हो चुका है या कैंसिल हो चुका है तो उनका भी आप लोग बिल्कुल फ्री में CSC के माध्यम से आधार कार्ड को एक्टिवेट करवा सकते हैं। या फिर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि 18 प्लस हो चुके हैं और उन्होंने अपना आधार कार्ड नहीं बनवाया है, लेकिन आज की डेट में अगर वो आधार कार्ड बनवाते हैं तो उनका आधार एनरोलमेंट बार बार रिजेक्शन में जा रहा है, तो वो भी काम आप अपने CSC सेंटर के माध्यम से उनके आधार कार्ड को जनरेट करवा सकते हैं। साथ ही साथ आप में से काफ़ी सारे लोग अपने आधार कार्ड में जैसे कि मोबाइल हो गया या फिर कुछ और अपडेट करवाया है, तीन तीन महीने हो रहे हैं, पेंडिंग हो जा रहा है, जनरेट नहीं हो रहा है, या फिर आपने कई बार ये काम करवा लिया, बार बार रिजेक्ट हो जा रहा है, तो उसको भी आप सही करवा सकते हैं। साथ ही साथ जिन लोगों का आधार डुप्लीकेट मैचिंग का प्रॉब्लम आ रहा है वो भी आप अपने CSC आईडी के माध्यम से सॉल्व करा सकते हैं। तो ये सभी सर्विसेज जो है बिना आधार यूसेल के ही आप अपने CSC आईडी के माध्यम से यूज कर सकते हैं। ये सर्विस CSC में बहुत पहले से ही है, लेकिन बहुत कम VLE को ही इसके बारे में जानकारी थी। हालांकि आज के इस वीडियो में मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूं कि किस प्रकार से आप लोग अपने CSC आईडी के माध्यम से लोगों के आधार कार्ड को सही करवा सकते हैं, चाहे वो उनका Limit Cross वाला सिस्टम हो या फिर उनका आधार कैंसिल हो या Suspended हो या फिर उनका आधार कार्ड बन नहीं पा रहा हो या अपडेट नहीं हो पा रहा हो। तो इसके लिए किस प्रकार से VLE जो है CSC के माध्यम से आवेदन करेंगे, इसका कंप्लीट प्रोसेस लाइव दिखाने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखना, और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो सबसे पहले यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपने अभी भी नहीं किया मुझे पता है, तो फटाफट पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर सब्सक्राइब कर लिया है तो नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करके ऑन भी कर दीजिए, ताकि इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोग को मिलती रहे। तो आपको बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल कर देना है और इसको सब्सक्राइब तो जरूर करना है, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जिन लोगों के आधार कार्ड में Limit Cross लग जाता है या फिर आधार कार्ड सस्पेंड हो गया है या कैंसिल हो गया है या फिर आधार कार्ड नहीं बन पा रहा है किसी कारणवश, या आप कुछ अपने आधार में अपडेट करवा रहे हैं लेकिन आधार के द्वारा कुछ भी आपको रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है और बार-बार आपका एप्लीकेशन या तो काफ़ी लंबे समय से पेंडिंग में है या फिर उसको रिजेक्ट कर देते हैं, तो इसका सोल्यूशन क्या है और किस प्रकार से आप आवेदन करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने CSC आईडी में लॉगिन हो जाना है। लॉगिन हो जाने के बाद आप सभी को यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा सीपी ग्राम्स, इस पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके स्क्रीन पर इस प्रकार से एक इंटरफेस आएगा। इसे स्क्रॉल करते हुए थोड़ा सा नीचे आओगे, यहाँ आपको दिखाई देगा डिजिटल सेवा कनेक्ट, इस पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद ये आपसे आपकी CSC आईडी पासवर्ड मांगेगा, तो आपको अपनी CSC आईडी पासवर्ड डालना है। जो भी कैप्चा कोड यहाँ दिया गया कैप्चा कोड को आप यहाँ डालेंगे और फिर साइन इन बटन पे क्लिक करेंगे।
तो जैसे ही आप साइन इन करते हैं तो साइन इन करने के बाद आप सभी अपनी आईडी के माध्यम से इसके अंदर लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन हो जाने के बाद आपका डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देगा लोड पब्लिक ग्रीवेंस, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर इस प्रकार से टर्म्स एंड कंडीशंस आएगा, इस पर टिक करेंगे और यहाँ पे आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से कई सारे डिपार्टमेंट्स और गवर्नमेंट सर्विसेज आ जाएगा। स्क्रॉल करते हुए आपको नीचे आना है, यहाँ आपको ऑप्शन दिखाई देगा more minister department state government, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल करते हुए थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे आओगे, सबसे नीचे आ जाना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा UIDAI, यहाँ पे देखने को आपको ऑप्शन मिलेगा unique identification authority of India, आपको इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस प्रकार से सिलेक्ट मेन कैटेगरी आ जाएगा। अब यहाँ आपको सिलेक्ट मेन कैटेगरी पे क्लिक करना है। अब देखेंगे यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिलेगा। पहला ऑप्शन है non enrolment and non generation of Aadhaar, non update of Aadhaar, enrolment centre and operator related issue. अब जैसे कि मान लीजिए आपने एक नया एनरोलमेंट करवाया लेकिन आपका आधार जनरेट नहीं हो रहा है, तो आप फर्स्ट ऑप्शन का सिलेक्शन करेंगे। और अगर आपने अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर, नाम, डीओबी या ईमेल आईडी कुछ भी अपडेट करवाया है, काफ़ी लंबे समय से दो या तीन महीना से आपका पेंडिंग जा रहा है और उसके बाद रिजेक्ट हो जाता है, बार बार ये प्रोसेस आपको प्रॉब्लम को सामना करना पड़ रहा है, तो आपको नॉन अपडेट अपडेट फॉर आधार पर क्लिक करना है, ठीक है। और अगर जहाँ पे आप अपने आधार को लेकर जा रहे हैं करेक्शन करवाने के लिए या नया एनरोलमेंट करवाने के लिए या कुछ भी करवाने के लिए, अगर वहाँ का वो एनरोलमेंट सेंटर या ऑपरेटर आपका हेल्प नहीं करता या काम नहीं करता, बदतमीजी करता है, तो यहाँ आपको ऑप्शन मिलता है enrolment centre and operator related issue, इस पर क्लिक कर सकते हैं। या फिर यहाँ पर अगर आपको कोई UIDAI की तरफ से हेल्प नहीं मिल रहा है तो आप हेल्प डेस्क रिलेटेड इशू का सिलेक्शन कर सकते हैं। या फिर आपको यहाँ एक और ऑप्शन मिलता है आधार नंबर रिलेटेड इशू। जैसे कि मान लीजिए आपका आधार कार्ड बन चुका है लेकिन आपको आपका आधार नंबर नहीं मालूम है, तो उस विषय में आप यहाँ से अपने आधार नंबर को प्राप्त कर सकते हैं। या फिर आपने अपना नया आधार कार्ड बनवाया था, करेक्शन करवाया था, लेकिन अभी तक आपको आपका जो आधार लेटर बाई पोस्ट आता है वो रिसीव नहीं हुआ है, तो आप non receipt of Aadhaar letter पे क्लिक करेंगे। या फिर पीवीसी कार्ड का भी संबंधित है, या फिर मान लीजिए आपके आधार में लिंकिंग से संबंधित प्रॉब्लम है, तो आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे। अब जैसे कि मान लीजिए कि हमारे केस में क्या है कि जिस व्यक्ति ने अपना आधार बनवाया था उसका आधार जो है बन नहीं पा रहा है, ठीक है, या यहाँ पे सब्सिडी, जैसे मान लो आपको सब्सिडी वगैरह नहीं मिल रही है तो वो भी आधार के अंदर ही आता है, तो सब्सिडी रिलेटेड इशू यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे। हालांकि हम आज की इस वीडियो में बात करेंगे, जैसे मान लीजिए आपने आधार कार्ड के लिए आवेदन करवाया है लेकिन आपका आधार अभी तक जनरेट नहीं किया गया है, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है non enrolment and non generation of Aadhaar, इस पर क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद सिलेक्ट नेक्स्ट लेवल कैटेगरी आएगा, इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ आपको इस प्रकार से request for Aadhaar enrolment at home या सीनियर सिटीजन चिल्ड्रन है, या फिर address and pin code issue है, डॉक्यूमेंट रिलेटेड इशू है, या फिर यहाँ बता रहा है E I D packet not uploaded and E I D got rejected. काफ़ी लोगों का इस प्रकार से भी प्रॉब्लम आता है, या बहुत से लोगों का नॉन यानी कि उन्होंने एनरोलमेंट करवा लिया लेकिन उनका आधार जनरेट नहीं हुआ है, तो आप इसका सिलेक्शन करेंगे। और अगर आपका आ, सब कुछ सही हो गया था लेकिन स्टेटस चेक करने पे E I D packet not uploaded and E I D got rejected का एरर आता है स्टेटस चेक करने पे, तो जो ऑपरेटर आपका एनरोलमेंट किया था उसने जो है पेमेंट गवर्नमेंट फीस नहीं कराई थी, जिसके कारण आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। तो आप ये सेलेक्ट करके उसकी कंप्लेंट यहाँ से दर्ज कर सकते हैं। जैसे कि हमारे केस में क्या है कि जिस व्यक्ति का हम करने वाले हैं उसने न्यू एनरोलमेंट किया था लेकिन उसका आधार जनरेट नहीं है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। अब इसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है सेलेक्ट ये स्टेट विच योर आधार। तो यहाँ पे आपका जो भी स्टेट है, भारत के सभी नागरिक यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। जो भी आपको प्रॉब्लम है मैंने आपको बताया है। हालांकि यहाँ पे और भी ऑप्शंस हैं, अगर ज़्यादा बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो आप लोग यहाँ पे आकर थोड़ा सा आप देख लीजिएगा अपने हिसाब से। जैसे कि यहाँ पे जो भी आपका स्टेट है अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर जो भी आपका एनरोलमेंट नंबर है वो आपको यहाँ पे टाइप करना है, ठीक है। तो एनरोलमेंट नंबर आपको टाइप करना है, उसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ, वो सॉरी आपका डेट और टाइम भी डालना है, यानी कि जो आपको स्लिप मिला होगा उस पर आपका एनरोलमेंट नंबर टाइम डेट होगा, तो आपको एक साथ यहाँ पे टाइप करना है जैसे आप स्टेटस चेक करते हैं, ठीक है, वो आप यहाँ पे डालेंगे। अब इसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है रिमार्क। तो यहाँ पे आपके मन में जो भी सुझाव है, जो भी आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी थी, वो सभी डिटेल आप यहाँ पे प्रॉपर तरीके से लिखेंगे। अगर आपको इंग्लिश आती है तो इंग्लिश में लिख सकते हैं, अगर आपको हिंदी आती है तो आप हिंदी में यहाँ अपनी समस्या लिखेंगे। और इसके बाद उस स्लिप को यहाँ पे आपको अपलोड करना है। साथ ही साथ उसके साथ आपका जो भी आपने सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट लगवाया था उसमें, ठीक है, आधार बनवाते समय सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट भी आपको अपलोड करना है। तो एक ही पीडीएफ में जो भी डॉक्यूमेंट्स आपके हैं सभी को आपको एक ही पीडीएफ में मर्ज करना है और उस यहाँ पे आप चार एमबी तक पीडीएफ अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद फिर चूज फाइल पे क्लिक करके यहाँ पे अटैच करेंगे और फिर आप यहाँ पे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फिर आपके सामने इस प्रकार से नेक्स्ट पेज आएगा जहाँ पर आपको अपनी पर्सनल डिटेल फिल करनी है। तो यहाँ पे पर्सनल कम्युनिकेशन डिटेल में जिसका भी आप यहाँ पे आवेदन कर रहे हैं, अगर आप एक C S C B L E हैं तो उस व्यक्ति का यहाँ पे पूरा नाम डालेंगे, जेंडर यहाँ से चूज़ करेंगे, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट स्टेट पहले से सेलेक्टेड रहेगा, यहाँ पे जो भी एड्रेस है एड्रेस फिलअप करेंगे, प्रॉपर एड्रेस डालना है, उसका एरिया पिन कोड डालेंगे, ईमेल आईडी यहाँ डालेंगे, उसका एक मोबाइल नंबर यहाँ डालना है। और इसके बाद यहाँ पे अगर वो सरकारी नौकरी वाला एक्स सर्विस मैन है तो यस करेंगे, अदरवाइज नो पे क्लिक रहने देंगे। जो भी सिक्योरिटी आपको दिख रहा है वो कैप्चा कोड आप यहाँ डालेंगे और यहाँ आपको ऑप्शन मिलता है मेक पेमेंट का, ठीक है। जैसे ही आप मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे तो ये सीधा आपको रिडायरेक्ट करेगा C S C payment page पर, जहां पर लगभग आपके CSC वॉलेट से बाईस से तेईस रुपये का चार्ज कटेगा, बाकी कमीशन आपके वॉलेट में ही रह जाएगा। और इस प्रकार से फिर आप उसको स्लिप काट के दे देंगे और लगभग जो है पंद्रह या से बीस दिनों के अंदर उस व्यक्ति का प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया जाएगा। तो इस प्रकार से आप लोग जो है आधार में जितनी भी समस्या आ रही हैं उसका सोल्यूशन आप इसी द्वारा इस प्रकार से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप और भी तरीके अपना के थक गए हैं तो ये तरीका भी आप लोग अपना सकते हैं। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आप लोग ऐसे समझ गए हैं। अगर इसके अलावा कोई और जानकारी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। चलिए मिलते हैं आपको एक नए वीडियो में, और इस वीडियो को और भी वीएलई तक शेयर कर देना और फटाफट चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिए कर लीजिए ताकि और भी इसी प्रकार की जानकारी आपको मिलती रहे। धन्यवाद।